हेलो my dear students, कैसे हो आप सब? I am Atul Singh Valdiya, your teacher as well as mentor. यार एक दिक्कत हो गई थी, पता है क्या? मैंने going places और पोएट्स एंड पैनकेक्स वाला जो चैप्टर था उसको रिकॉर्ड किया, बाद में पता लगा कि यार ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हुई, मेरी दो घंटे की मेहनत एकदम पानी में। चलो कोई नहीं, बट मैं वापस उसको रिकॉर्ड कर रही कर लिया मैंने अब, एंड तुम्हारे लिए वापस एक अच्छा सा कंटेंट तैयार किया जो एकदम प्यारा सा चमकता हुआ, ठीक है। तो देखो यार, अगर चैनल फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो देखो पाप लगेगा, है ना। चैनल को देखो सब्सक्राइब कर लेना एंड एक कमेंट करना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और विस्टस का एक वन शॉट आएगा आपके लिए, एंड वो वन शॉट आपका आएगा ट्वेंटी फेब को, तो विस्टस की हो जाएगी प्रॉब्लम खत्म। पोइटिक डिवाइस के ऊपर अलग से मैं बनाऊंगा वीडियो, एंड इस तरीके से हमारी हो जाएगी कंप्लीट प्रिपरेशन ट्वेंटी के एंड तक, मतलब ट्वेंटी की रात तक। ट्वेंटी फर्स्ट को एक लाइव सेशन रखने की पूरी कोशिश करूंगा, या तो यूट्यूब पे या इंस्टाग्राम पे, ठीक है। चलो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम स्टार्ट करने वाले going places को। इसको बेसिकली किसने लिखा है? ए आर बार्टन ने। चैप्टर शुरू करने से पहले आपको इस पूरे चैप्टर की थीम बता देता हूँ। देखो इस पूरे चैप्टर की थीम क्या है कि इस पूरे चैप्टर में आपको ये बता रहा है कि जो हमारे जो अडोलेसेंट एज होती है, जो हमारे एक जो टीन एज होती है, उसकी करेक्टरिस्टिक है क्या? हीरो वर्शिप एंड फैंटेसिंग। ये कुछ आपकी क्या है, हमारे अडोलेसेंट एज की एक फीचर है। तो इसी फीचर में एक लड़की है सोफी नाम की, जो अपनी एक अलग सी दुनिया में जीती है, जो अपनी अलग सी एक फैंटेसी के अंदर जीती है, और किस तरीके से वो रियलिटी को नहीं देखती और अपनी अलग ही एक दुनिया क्रिएट कर रही होती है, एंड जो उसके लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है, ठीक है। तो क्या क्या इवेंट्स यहाँ पर होते हैं उन सबको यहाँ पे इन डिटेल देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखो यार, पूरा आपका ड्रामा ड्रामा ही है, तो इस ड्रामे के अंदर मैं ये नहीं बोलूँगा कोई पैरा इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको चैप्टर के अंदर क्या होता है आपको पता होना चाहिए। तो सुनो मेरी बात, यहाँ पे जो सबसे पहले जो आपके करेक्टर है, अब जो मैं बोलूँगा इसको नोट करते रहना, रहना, ठीक है। तो देखो पहले देखो आपकी सोफी एंड सेकंड है इसके साथ आपकी जेंसी, सोफी एंड जेन, जेंसी, ठीक है। पहले दो करेक्टर हमारे यहाँ पर सोफी एंड जेंसी के, दोनों आपस में क्या बेस्ट फ्रेंड है। तो जेंसी कौन है? जेंसी आपकी बेस्ट फ्रेंड है किसकी? सोफी की। एंड सोफी जो है आपका ये मेन करेक्टर है, राइट, ये आपका मेन करेक्टर है। तो एक टाइम की बात है, सोफी और जेंसी स्कूल से स्कूल से घर वापस आ रहे थे। तो सोफी जेंसी को कहती है कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं एक बुटीक खोलूंगी, कि मैं अपना एक बुटीक खोलूंगी। जेंसी उसकी तरफ देखती है और उसकी, उसकी तरफ देखती है किससे, लिंक एक डाउटफुल नजर से, एंड कहती है कि सोफी, सोफ प्यार से है ना, जेंसी सोफी को सोफ कह के बुलाती थी, सोफ तुम्हें पता है बुटीक खोलने के लिए पैसे चाहिए होता है, है ना, क्या चाहिए होता है? पैसा चाहिए होता है। तो वो कहती है फिर सोफी कि अगर पैसे चाहिए होते हैं तो चलो एक काम करोगी, पहले मैं किसी चीज में मैनेजर बन जाऊंगी, मैं किसी किसी कंपनी की या मैं एक मैनेजर बन जाऊंगी, ठीक है। तो वो कहते हैं, जेंसी कहती है कि सोफ मैनेजर बनना इतनी आसान बात थोड़ी ना है, तुमको कोई आते जाते कोई तुमको मैनेजर थोड़ी ना बना देगा।
तो उसके बाद हाँ, वो सोफी कहती है कि चलो मैनेजर भी रिजेक्ट हो गया, हमारा बुटीक वाला भी कंसेप्ट अभी रिजेक्ट हो गया, तो एक काम करोगी, I will be like Mary Quant. Now Mary Quant उस टाइम की काफ़ी ज़्यादा फेमस फैशन डिज़ाइनर थी। I will be a natural, ठीक है। तो सोफी कह रही है कि यार मेरे अंदर तो इनबिल्ट ये क्वालिटी की फैशन डिजाइनिंग कर सकती हूँ, ये मेरा एक नेचर भी है, ये मेरे को कह सकते हैं गॉड गिफ्टेड है, तो मैं एक फैशन डिजाइनर बन जाऊंगी, ठीक है। और फैशन डिजाइनर बनने के बाद मैं एक बहुत प्यारा सा अपनी एक शॉप खोलूंगी सिटी में, जो कि आज तक किसी ने नहीं देखी होगी फैशन डिजाइनिंग की। उसके बाद जेंसी उसकी तरफ देखती है और उसको बोलती है कि भाई सोफी देख, मेरी बात सुन ले, तू तू और मैं दोनों को है ना एक बिस्किट फैक्ट्री के अंदर काम करना, ये हमारी सच्चाई है। तो आप यहाँ पे देखो एक कॉन्ट्रास्ट शो हो रहा है, एक तरफ जो सोफी है ये अपनी इमेजिनेशन की दुनिया में जी रही है, एंड जो जेंसी है ये आपके एक रियलिटी के साथ अटैच्ड है, ठीक है। तो सोफी बेसिकली अपनी इमेजिनेशन की दुनिया में जी रही है एंड जेंसी आपकी रियलिटी के साथ अटैच्ड है। देन अगर हम आगे बात करें, अब ये लोग बात करते हुए चल रहे हैं, सोफी अपने ख्यालों में खोई पड़ी है और सोफी क्या ना, सोफी का स्ट्रीट में सोफी की गली आ चुकी है। अब तो जेंसी, अ, सोफी, अ, कहती है जेंसी से, दोनों आपस में बात करते हैं। फिर जेंसी सोफी से कहती है कि यार सोफी अब देखो कुछ महीने बचे हैं, फिर हम अपनी स्कूल लाइफ से बाहर आ जाएंगे, तो अब हमको थोड़ा सेंसिबल हो जाना चाहिए, खास करके तुम्हें, है ना, तुमको थोड़ा सेंसिबल हो जाना चाहिए, थोड़ा सा माइंड से सोचो, इस फैंटेसी की दुनिया से बाहर आओ। आप तुमको भी पता है सोफी, जेंसी कह रही है तुमको भी पता है सोफी कि तुम्हारे पापा कोई तुमको ऐसा पेमेंट नहीं करने वाले कि जिससे तुम ऐसा कोई शॉप ओपन करोगे, तुम्हारे पापा कभी भी तुमको इस चीज़ के लिए अलाउ नहीं करेंगे। सोफी कहती है चलो ठीक है ना यार, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं एक्ट्रेस बन जाऊंगी, उसमें तो पैसा ही पैसा है ना। तो ये कहती है सोफी कि एक काम करती हूँ, मैं तो एक्ट्रेस बन जाऊंगी एंड उसमें पैसा ही पैसा है, एंड एक्ट्रेस वालों एक्ट्रेस को दिन भर काम भी नहीं करना पड़ता, तो ये काम करोगी साइड बाय साइड में अपना बुटीक भी ओपन कर लूंगी। अब उसका सनक जाता है मत्था, किसका, जेंसी का। कहता है यार क्या कहती है इसका मैं क्या करूँ, क्या करूँ इस सोफी जैसी लड़की का। अब अचानक से ना भाई बारिश चालू हो जाती है, तो सोफी देखो अपनी धुन में चली जा रही है, चल, चला, चल, चली जाती हूँ किसी की धुन में, चलती जा रही है अपनी फैंटेसी की दुनिया में। बेचारी जेंसी यहाँ पे खड़ी है, जेंसी खड़ी है बेचारी बारिश में भीग रही है। तो उसके बाद अ, सोफी कहती है कि जब मेरे पास पैसा होगा ना तो मैं बुटीक खोलूंगी, मैं एक बुटीक को बाय करूँगी, बुटीक खोलूंगी। जेंसी कहती है अब बस कर, बस कर मेरी माँ, अगर तेरे पास पैसा होगा ना तो पहले तू एक डिसेंट हाउस बाय कर लियो, इसकी तुझे सख्त जरूरत है रहने के लिए, ठीक है। उसके बाद सोफी जेंसी कहती है थैंक यू वेरी मच, अब तू जा अपने घर, मेरा दिमाग मत चाट, है ना। आई बात समझ में। सो यहाँ पे ये इनमें कॉन्वर्सेशन होती है। अब सोफी पहुंच चुकी है अपने घर। अब सोफी कहाँ है? अब सोफी अपने घर के अंदर है। सोफी क्योंकि अपने घर के अंदर है, जैसे घर पे एंटर करती है तो सोफी के फादर, अब फर्स्ट टाइम यहाँ पे सोफी के फादर पिक्चर में आएंगे। सोफी के फादर अब पिक्चर में आएंगे।
तो सोफी के फादर फादर है ना काम करके अपने घर आ रहे होते हैं, तो बहुत ज़्यादा वो आ, कह सकते हो कि टायर्ड दिखाई दे रहे होते हैं। उनका प्लम फेस होता है, ठीक है, जिसमें एक ग्रिम ग्रिम मतलब थकावट नजर आ रही होती है, स्वेट से पूरा उनका बदन भीगा होता है, ठीक है। एंड वो सीधे घर में एंटर करते हैं, जाके किचन में जाके एक खाने के लिए शेफर्ड्स पाई ले आते हैं। डन। उसके बाद अब यहाँ पे देखो एक और करेक्टर आपके सामने आएगा जो कि आपका होगा लिटिल डेरिक। लिटिल डेरिक जो कि सोफी का यंगर ब्रदर है, आप लिटिल ब्रदर भी कह सकते हैं उसको, है ना। तो लिटिल डेरिक अब यहाँ पे हमारा आएगा। लिटिल डेरिक है ना डैड से कहता है, सोफी के फादर से, डैड यार सोफी समझती है ना कि पैसे है ना पेड़ पे उगते हैं, चुगली कर रहा है, है ना, अपनी जो बहन है उसकी है ना चुगलियाँ कर रहा है ये। तो कह सकते हो इसका नेचर थोड़ा सा नॉटी है, जो कि हर बच्चे का होता है, छोटे से बच्चे का, छोटे भाइयों का। तो उसके बाद अब अपनी मदर को जब वो देखती है तो मदर बेचारी क्या कर रही होती है। अच्छा, मदर की कंडीशन को आप देखना और इस मदर की कंडीशन से रिलेट करना आप किसके किसको, सोफी को। कि जब इसने ये बोला जेंसी ने कि सोफी और जेंसी दोनों ने बिस्किट फैक्ट्री में काम करना है, तो यहाँ से आप एक चीज तो देखो पक्का निकाल सकते हो, एक चीज आप इन्फर कर सकते हो, वो क्या है कि ये दोनों किसी एक अच्छे फैमिली बैकग्राउंड से बिलोंग नहीं करते थे, इनकी फाइनेंशियल कंडीशन साउंड नहीं थी, अच्छी नहीं थी, ये हम यहाँ से इन्फर कर सकते हैं, ठीक है। नाउ जब सोफी की मदर को जो यहाँ पे देखो डिस्क्रिप्शन दे रखा है, आप इस पैरा के आगे वैसे लिख सकते हो कि यहाँ पे सोफी की मदर का डिस्क्रिप्शन है, <clears throat> सोफी की मदर का डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। तो जब अपनी मदर को देखती है तो वह ना बर्तन साफ कर रही होती है, बर्तन मांज रही होती है, उन्होंने एक एप्रन पहना होता है जो कि बहुत बुरी कंडीशन के अंदर होता है। अब पूरे के पूरे घर में है ना, आ, कह सकते हो कि धुआं धुआं हो रहा होता है, इसका मतलब है कि वहां पे जस्ट अभी खाना बना था। घर के किसी एक कोने में बहुत सारा सामान बिखरा हुआ होता है, ठीक है। सोफी इन सबको देखती है। सोफी की देखो, सोफी की दुनिया एकदम इन सबसे अलग है। सोफी अपनी इमेजिनेशन की दुनिया में बहुत ज़्यादा लग्जूरियस लाइफ के बारे में सोच रही है, बट यहाँ पे उनको उसको रियलिटी दिख रही है। अपनी मम्मी को देखती है, देखती है, कहती है बेचारी क्या कर रही है, है ना। इन सबको देखते हुए सोफी है ना चले जाती है अपने भाई, बड़े भाई जियोफ के पास, ठीक है, बड़े भाई जियोफ के कमरे में। किसके? अब देखो यहाँ पे एक और करेक्टर आ गया, कौन? जियोफ। कौन आ गया? जियोफ। तो जब वो जियोफ के रूम में जाती है तो वहां देखती है कि जो जियोफ भाई साहब है, जियोफ भाई साहब है ना फ्लोर में बैठे पड़े हैं एंड वो है ना मोटरसाइकिल के पार्ट्स को देखे जा रहे हैं, मोटरसाइकिल के पार्ट्स को देखे जा रहे हैं। वो ये कोशिश कर रहे हैं कि किस पार्ट को कहाँ लगाना है, तो बेसिकली वो ऑर्गेनाइज अरेंज कर रहे हैं पार्ट्स को, किसके? मोटरसाइकिल के। और अगर यहाँ पे हम बात करें, देखो इस पूरे के पूरे पैरा के अंदर आप कह सकते हो कि सोफी के भाई जियोफ का डिस्क्रिप्शन है, करेक्ट। अगर हम जियोफ की बात करें तो जियोफ को देखो तीन साल हो चुके स्कूल से बाहर निकले हुए, वो काम कर, सो जो आपका जियोफ है वो काम करता है एज अप्रेंटिस मैकेनिक के तौर पे, ठीक है। तो हर दिन वो शहर से बाहर जाता है और कुछ ऐसे एरिया, कुछ मतलब ऐसी जगह पर जाता है जहाँ पे वो काम देखते देखते सीखता है। अब यहाँ पे जो है सोफी कहती है कि जियोफ की दुनिया पता है एकदम अलग है सोफी की दुनिया से।
अब जियोफ का देखो कुछ यहाँ पे इन्होंने इस तरीके से मतलब सोफी ने डिस्क्राइब किया जियोफ को कि एक बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट पर्सन है, हमेशा बेचारे चुपचाप रहता है, उसके मुंह से शब्द निकलवाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल चीज़ है, ठीक है। ये इसके बारे में बता रही है कौन, सोफी जियोफ के बारे में। अब यहाँ पे सोफी कह रही है कि जियोफ जो है बेसिकली वो एक अलग सी दुनिया में जी रहा है और वो दुनिया हमसे वो हाइड कर रहा है। मतलब जिस जो हमको दिख रहा है जियोफ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, उसकी एक अलग सी दुनिया है जहाँ पे वो अपने कुछ सीक्रेट्स हमसे छुपा रहा है। तो सोफी भी उस दुनिया को जीना चाहती है, सोफी भी देखना चाहती है कि वो कौन सा अननोन वर्ल्ड है जहाँ पे जियोफ इतना बिजी रहता है, जिसके बारे में कभी भी अपनी बहन को नहीं बताते, अपने किसी भी डैड या किसी भी फ्रेंड्स को नहीं बताता। तो उस दुनिया के बारे में ये बात कर रही है। तो सोफी भी ये सोच रही है कि जिस तरीके से उसको फैंटेसीज आ रही है, ऐसे इस तरीके से जियोफ को फैंटेसीज आती होगी, है ना। नाउ अगर हम देखो, अब मैं तुमको थोड़ा सा यहाँ तक वो रिकैप करा देता हूँ। देखो हमने ना अभी तक क्या क्या करेक्टर पढ़ लिए, हमने पहले जेंसी को पढ़ लिया, ठीक है, आप कहीं पे नोट कर लेना। देखो जेंसी पढ़ लिया, जेंसी सोफी की फ्रेंड थी, आप लिखते रहना साथ साथ। फिर हमने किसको पढ़ लिया, फिर हमने पढ़ लिया देखो सोफी को, जो कि आपकी मेन करेक्टर थी यहाँ पे। फिर हमने देखो यहाँ पे किसको पढ़ा, जियोफ को पढ़ लिया अभी, जो कि सोफी का बड़ा भाई था। इसके देखो सारे करेक्टर्स मैंने आपको बता दिए। इंट्रोवर्ट था ये, बेसिकली कम बोलता था, इसकी ये मोटर मैकेनिक का काम करता, अप्रेंटिस के तौर पे काम कर रहा था। तीन साल हो चुके थे इसको स्कूल से बाहर निकले हुए, है ना। और जब सोफी इससे मिलती है तो बेसिकली क्या कर रहा, पार्ट्स को लगाने की कोशिश कर रहा था। अब क्या होता है यहाँ पे एक लिटिल डेरिक, इसकी भी हमने बात कर ली थी, और एक सोफी के फादर, सोफी के फादर एंड सोफी की मदर, सोफी की मदर। तो अभी तक देखो हमने छह करेक्टर्स के, करेक्टर्स के बारे में बात कर ली है। इसमें से रेलिवेंट आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन है, Sophie, Jancy, Geoff and somehow you can say Sophie's father. Now Sophie चाहती थी कि जो उसका भाई है उसको अटेंशन पे करे, है ना, जो उसकी बातें हैं वो सुनी जाए, उसका भाई उसकी बातों को सच माने, उसकी बातों को सुने, उसकी तरफ एक अटेंशन पे करे, है ना, उसको भी अफेक्शन दे। तो ये सब आ, सोफी चाहती थी अपने भाई से, जियोफ से, ठीक है। अब सोफी ये भी चाहती थी कि जो जियोफ है वो अपने काम करने के लिए सोफी की मदद ले, सोफी को भी अपने काम का हिस्सा बनाए, सोफी को भी मतलब काम सिखाए, उसको भी अपने साथ साथ जहां जहां जाता है वहां लेके जाए। बट तुमको जियोफ कहता था कि देखो, जियोफ कहता था कि सोफी बहुत ज़्यादा छोटी है, वो अभी नहीं जा सकती और ऊपर से डैड भी मना किया करते थे। अब है ना, सोफी के देखो एक और फैंटेसी दिमाग में चल रही है, सुनना मेरी बात। सोफी की एक और फैंटेसी दिमाग में चल रही है, वो ये कह रही है कि अपने आप को इस तरीके से देख रही है कि वो जियोफ के पीछे बैठी हुई है बाइक में और राइड कर रही है। डन।
जियोफ ने बेसिकली ब्लैक लेदर्स पहने हुए, जैकेट्स पहने, जैकेट पहना हुआ है और सोफी ने येलो ड्रेस पहनी है जिसमें एक केप है। और जब वो बाइक चल रही तो केप हवा में लहरा रही है और लोग उसका वेट कर रहे हैं, एक sound of sound of applause दे रहे हैं किनको, इन लोगों को, सोफी और जियोफ को। इसके पीछे क्या लॉजिक है ये सोफी जानती है बिकॉज उसकी फैंटेसी है पूरी की पूरी, है ना। <clears throat> जब ये सारी बातें चल रही होती है तो है ना जियोफ का कोई ध्यान नहीं होता सोफी की तरफ। जियोफ अपना बेसिकली पूरा अटेंटिवली अपना काम कर रहा होता है, वो देख रहा होता है हर एक पार्ट को इतने अटेंशन से वो देखता है कि अब ऐसा लगता है सामने जो स्ट्रक्चर है जिसपे वो कोई पार्ट लगा रहा है वो बोल उठेगा कि भाई इस पार्ट को यहाँ फिट कर दे, इस तरीके से उस चीज को घूर रहा होता है, ठीक है। अब इसी बात पे जब ये सारी हरकतें कर रहा होता है जी ऑफ, तो सोफी कहती है कि आई मेट डेनी केसी। अब देखो एक और करेक्टर यहाँ पे आ गया, इस चैप्टर में बहुत सारे करेक्टर्स है, आपको सारे के सारे पता होने चाहिए। देखो एक होता है आपका, एक यहाँ पे कौन है, डेनी केसी। अब जो चैप्टर शुरू होगा यहाँ पे अब सोफी की फैंटेसी शुरू होगी, सोफी की वो इमेजिनेशन, वो कह सकते हो कि वो फैंटेसी जिसने उसको प्रॉब्लम में डाल दिया। अब हम उसकी बात करेंगे। देखो सोफी कहती है I met Danny Casey. Now who was Danny Casey? Danny Casey basically एक आयरिश फुटबॉलर था जो कि यूनाइटेड के लिए खेलता था एंड एक यंग फुटबॉलर था ये, और जियोफ इसको काफी ज्यादा पसंद करता था। जियोफ का एक फेवरेट फुटबॉलर कह सकते हो आप, है ना। सो, जब आपके सामने कोई आपके फेवरेट स्पोर्ट्स पर्सन के बारे में बात करता है तो आप उससे उसकी तरफ देखते हो, उससे बात करने की कोशिश करते हो। तो जैसे ही सोफी ने ये बोला कि जैसे मैं डेनी केसी से मिली हूँ, तो जियोफ अपनी गर्दन घुमाता है, कहता है कहाँ मिली तू डेनी केसी से, मुझे ये बता। वो कहती है वो कहती है सोफी आर्केड में। तो आर्केड बेसिकली क्या है, एक शॉपिंग मॉल है, मॉल है जहाँ बहुत सारी शॉप्स होती है। डन, वहां पे मिली। तो वो कहता है जियोफ भाई देख ये है ना बहन, देख ये चीज़ है ना ट्रू नहीं हो सकती। वो कहती है नहीं यार मैं मिली हूँ सच्ची में। वो कहता है जियोफ कहता है तूने डैड को बताया क्या? वो कहती है नहीं भाई मैं अपनी सारी सीक्रेट पहले तेरे से शेयर करती हूँ, डैड से शेयर करती करूंगी। तो उसके बाद है ना वो पूछता है कि अच्छा कैसे कैसे मुझे तेरी बात कोई बिलीव नहीं हो रहा। तो सोफी कहती है कि हुआ क्या कि रॉयस विंडो में मैं कुछ कपड़ों को देख रही थी, तो मेरे बगल में एक आदमी आके खड़ा होता है, मैं उसकी तरफ देखती हूँ तो पता लगता है कि वो डेनी केसी है। वो कौन है? डेनी केसी है। अच्छा ऑल राइट। वो कहता है जियो कहता है चलो ठीक है मान लिया डेनी केसी है, मुझे बताओ दिखता कैसे है वो। तो सोफी कहती है come on you know what he looks like, तुमको पता है कैसे दिखता है, रोज तो उसको देखते ही हो फुटबॉल में। वो कहता है क्या कहते हैं जियो, अरे भाई फुटबॉल का मतलब नहीं, मैं कह रहा हूँ कि रियल में इतने पास से तुमने उसको देखा तो कैसा दिखता है वो। नाउ यहाँ पे अब आएगा हमारा डेनी केसी के करेक्टर स्केच के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, मार्क करें अपनी बुक के अंदर। कहते हैं कि देखो उसकी ग्रीन आईज है, जेंटल आईज, हरी हरी आंखें, एकदम प्यारी आंखें हैं, उतना बड़ा है नहीं जितना वो दिखता है, जितना तुम सोचते हो, ठीक है। अब वो सोचती है कि इसके दांतों के बारे में कुछ बोलो, बट नहीं, वो रुक जाती है, कहती नहीं दांतों के बारे में कुछ नहीं बोलना, दांतों के बारे में कुछ नहीं बोलना। तो यहाँ पे तीन इसके फिजिकल अपीयरेंस को लेकर हम कह सकते हैं कि करेक्टर स्केच बन सकता है डेनी केसी का ना, डेनी केसी।
नाउ अगर हम बात करें आगे तो अब उसके पापा जो होते हैं, उसके पापा है ना आराम से बैठ जाते हैं सोफे में, तो बेसिकली हाथ पैर धो के आते हैं, अपनी जगह पे बैठते हैं और टेलीविजन को स्टार्ट कर लेते हैं, चालू कर लेते हैं। और वो कैसे बैठते हैं देखो पूरा डिस्क्रिप्शन दे रखा है। सोफे में, सोफे के ऊपर बेसिकली डेरेक के शूज़ पड़े होते हैं, उसको फेंकते हैं, लात मारते हैं, ठीक है, और वहाँ पे बैठ जाते हैं आराम से। सो अब जियोफ आता है, पापा वहाँ बैठ के टीवी देख रहे होते हैं, जियोफ आता है, कहता है पापा सोफी ना डेनी केसी से मिली है। सो अब सोफी वहीं पर ही होती है, उसके पापा अपनी गर्दन घुमाते हैं, अच्छा, कहते हैं क्या हुआ, मैं भी है ना टॉम फिने से मिला था। टॉम फिने इसके पापा के टाइम के फेमस फुटबॉलर है, ठीक है। तो वो कहते हैं चलो क्या हुआ, उसके पापा कहते हैं, सोफी के पापा, जियोफ के पापा, दोनों के पापा सेम ही हो गए ना, तो कहते हैं क्या हुआ, मैं भी टॉम फिने से मिला था। तो वो कहता है जियोफ हाँ आपने कहा था कि आप टॉम फिने से मिले थे, आपने एक बार बताया था हमें, है ना। तो अब है ना देखो, अब इनमें पापा जियोफ मतलब जियोफ वर्सेस पापा, इसके पापा सोफी के पापा या जियोफ के पापा, दोनों सेम ही हो गए, है ना। अब इनमें डिबेट चलती है कि कौन ज़्यादा अच्छा फुटबॉलर है, टॉम फिने या डेनी केसी या डेनी केसी। जियोफ सपोर्ट कर रहा है डेनी केसी को, सोफी के फादर सपोर्ट कर रहे हैं टॉम फिने को। तो जियोफ कहते हैं कि डेनी केसी काफी अच्छा फुटबॉलर है, है ना, he is the best. Sophie के फादर कहते हैं चलो हाँ ठीक है, एक अच्छी टीम के साथ वो खेल रहा है, ठीक ठाक खेल रहा था, लेकिन अभी थोड़ा सा यंग है, लैक ऑफ एक्सपीरियंस है उसके अंदर, अभी उसके करियर में बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस आएगी, अगर वो उस डिस्ट्रैक्शन को खत्म कर लेता है, उसको ओवरकम कर लेता तो पक्का ये एक अच्छा फुटबॉलर बन सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो इनमें अब देखो, इनमें आपस में डिबेट चल रही है, जैसे कभी होता है ना घर पे कोई मैच चल रहा होता है तो आप लोग कहते हो कि नहीं यार रोहित शर्मा ज़्यादा अच्छा खेलता है, विराट कोहली अभी ठीक ठाक खेल रहा है, या कोई भी वाइस वर्सा कह सकते हो, ठीक है। <clears throat> नाउ ये हमारा हो गया आगे आगे। अब जब ये सब आपस में डिबेट कर रहे थे सोफी के पापा और जियोफ, तो है ना उस समय सोफी इनको टोकती है, कहती है कि he is going to buy a shop, वो अब एक शॉप खरीदने वाला है आर्केड पे। अब उसके पापा को गुस्सा चढ़ जाता है, खुंदक चढ़ जाती है, कहती है कहाँ सुन लिया तुमने इसको कि वो शॉप खरीदेगा। अ, सोफी कहती है एक्चुअली उसने मुझे बताया था कि शॉप खरीदने वाला है। तो अब क्या होता है, वो है ना सोफी के जो पापा है वो उसको गुस्सा करके बोलते हैं, कहते हैं, सोफी तू सुधर जा, कभी तू इतनी इत, इतनी ज़्यादा मत फेंका कर, कभी तू इसी चक्कर में बहुत गंदा फंसेगी, ठीक है। नाउ वो कहता है उसके पापा, उसके पापा कहते हैं कि तेरी बात पे यहाँ पे कोई भी बिलीव नहीं कर रहा, ना ही जियोफ ना ही कोई, भाई बहन तू चुप हो जा, ऐसे मत बोला कर, ऐसे इतनी लंबी लंबी फेंका मत कर। नाउ अब यहाँ पे देखो हमारी स्टोरी खत्म होगी, अगले पार्ट पे चलते हैं। अब क्या होता है, जो आपका जियोफ होता है वो अपने बेडरूम में जाता है, वहाँ पे ना बहुत सारे पोस्टर लगे होते हैं यूनाइटेड फर्स्ट टीम स्क्वाड के, जिसमें आपका डेनी केसी होता है, है ना। ऐसे तीन पोस्टर लगे होते हैं डेनी केसी के, तो इससे पता लगता है कि बहुत बड़ा फ्रेंड है ये, बहुत बड़ा फैन है सॉरी डेनी केसी का। सो अब सोफी कहती है कि यार एक प्रॉमिस करो मेरे से जियोफ कि तुम एक बात किसी को नहीं बताओगे, अगर तुमने वो बात किसी को बता दी, खास करके डैड को, तो वो मुझे मार देंगे। जियोफ कहती है ऐसी कौन सी, जियोफ कहता है ऐसी कौन सी बात है तेरे पास कहने के लिए, है ना, क्या चीज़ है बता। तो सोफी कहती है कि एक्चुअली मैं डेनी से मिली एंड उसने मेरे से कहा कि मेरे को नेक्स्ट वीक नेक्स्ट सैटरडे को मिलेगा। वो कहता है जियोफ तू पागल तो नहीं हो गई है, उसके पीछे लड़कियों की लाइन लगी हुई है, वो तेरे से क्यों आके मिलेगा। अब वो देखो, अब थोड़ा सा है ना वो जो उसने इमेजिनेशन है, अब वो उसको डिस्क्राइब करने वाले है कौन, आपका सोफी। तो ये है आपकी first description of Sophie's imagination, ठीक है। अब वो देखो पूरा बता रही है हुआ क्या। कहती कि मैं वहां पे खड़ी थी रॉयस शॉप में, तो मेरे बगल में एक लड़का, एक मतलब आदमी आके खड़ा होता है, मैं उसकी तरफ देखती हूँ, मैं कहती हूँ उसको excuse me but aren't you Danny Casey. तो वो कहता है कि हाँ मैं डेनी केसी हूँ, रिप्लाई करता है वो पर्सन। तो अब वो उसको देखती है तो वो हैरान हो जाती है, है ना। और उसका जो कहने का तरीका भी था वो उससे पहचान लेती है कि डेनी केसी है, because वो जो एसेंट था वो बिल्कुल सेम था जो उसके इंटरव्यू में यूज़ किया करता था ना बोलने के टाइम पे। तो अब वो है ना ऑटोग्राफ के लिए कहती है डेनी केसी कि मुझे आपका ऑटोग्राफ चाहिए। डेनी केसी कहती है मेरे पास, डे-, डेनी केसी कहता है कि मेरे पास पेन नहीं है। सोफी भी कहती है कि मेरे पास भी पेन नहीं है। तो बेचारी मायूस हो जाती है सोफी, अपनी इमेजिनेशन में सारी स्टोरी चल रही है, कोई रियल में नहीं है, अपनी इमेजिनेशन सारे के साथ सोच रही है, ये बात बता रही है किसको, जियोफ को। तो हम कहती है कि हम दोनों के पेन नहीं थे तो मैं ऑटोग्राफ नहीं मांग पाई, मैं लिटिल डेरेक के लिए ऑटोग्राफ मांगना चाहती थी। अब हाँ, वो कहती है सोफी कि एक्चुअली जो आपका डेनी केसी है ना थोड़ा सा अकेला अपने आप को महसूस करता है, ठीक है, तो इसलिए उसने शायद मुझे नेक्स्ट सैटरडे को डेट के लिए बुलाया है। चलो जी, ये सब देखो उसकी इमेजिनेशन है, और किसी डेनी केसी से भाई नहीं मिली, वो बस अपने मन में खया-, ख्याली पुलाव पका रही है। देख रहे हो कितने हाई लेवल की फैंटेसी चल रही है उसके दिमाग के अंदर, एक अलग ही प्रोकास्ट-, प्रोकास्टिनेशन का लेवल है। चलो आगे बात करते हैं। अब कहती है, अ, सोफी तो मेरी बात पे यकीन तो करते हो ना। वो जियोफ जैकेट लेता है अपनी, क्या कहते हैं, आर्म्स डालता है। अब देखो उसकी जैकेट कैसी है, जैकेट लेता है जिसकी जो शेपलेस होती है, शाइनी होती है, अपनी आर्म्स पुश करता है। अब वो सोफी कहती है यार मेरा भाई देखो है तो बड़ा हैंडसम, अगर उसको क्लोथिंग सेंस, क्लोथिंग सेंस आ जाए ना तो भाई ठीक ठाक लगेगा, अच्छा लगेगा, ठीक है। अब, अब यहाँ तक देखो अगला पार्ट खत्म, अब थर्ड पार्ट की तरफ चलते हैं, इस वाले पार्ट पर चलते हैं। सुनना मेरी बात। बात है सैटरडे की। अब हर सैटरडे को है ना ये जो इसकी, इनकी फैमिली थी, सोफी, इसके फादर, लिटिल डेरेक है ना, और खास करके जियो, ये सब मिलकर ना फुटबॉल मैच देख रहे होते थे। तो उस सैटरडे को भी ये फुटबॉल मैच देख रहे थे और उस समय, अ, यूनाइटेड ने टू नील मतलब टू जीरो से हरा दिया था। और सेकंड गोल किया था किसने? डेनी केसी ने। तो डेनी केसी ने गोल किया तो हर किसी ने उसको अप्रिशिएट किया। और जो सोफी की अप्रिसिएशन थी वो अलग ही लेवल की थी। वो कह रही देखो डेनी केसी ने गोल किया, डेनी केसी ने गोल किया, वो अलग ही तरीके से कह रही थी, ठीक है। उसके बाद जो लिटिल डेरेक है वो अपनी मम्मी से कहते हैं कि मम्मी इस बार लगता है कि आयरलैंड वर्ल्ड कप जीतेगी बिकॉज काफ़ी अच्छा खेल रहा है डेनी केसी, है ना। लिटिल डेरेक ये बात अपनी मम्मी से कहते हैं, मम्मी को कोई मतलब नहीं भाई, तुम जो करना है करो, मैं तो अपने काम पे ध्यान दे रही हूँ। तो उसकी मम्मी क्या करती है, उसकी मम्मी कहती है ठीक है जीतेगी, चलो मान लिया, है ना, ज़्यादा कुछ रिप्लाई नहीं करती। नाउ अब जब ये सारा सारा मामला चल रहा होता है ना, तो उसी दिन क्या होता है, जेंसी सोफी से आके मिलती है। जेंसी कौन है? सोफी की फ्रेंड है, है ना। सोफी से आके मिलती है। उसको है ना ये बात का पता लग जाता है कि सोफी ने एक भवंडर फैला दिया है कि वो डेनी केसी से मिली है। वो कहती है सोफी से आके यार तू क्या बके जा रही है, तू डेनी केसी से मिली है क्या? सोफी कहती है इसको किसने बता दिया कि मैं डेनी केसी से मिली हूँ, मैंने तो जियोफ को बताया था, इस तक कैसे बात पहुंच गई। तो जेंसी कहती है कि जो फ्रैंक, अब जो फ्रैंक है ना, याद रखो जेंसी का भाई है, तो सुनना मेरी बात, ये जेंसी ये सोफी दोनों बेस्ट फ्रेंड है। सोफी के दो भाई है, एक जियोफ और एक लिटिल डेरेक। जेंसी का एक भाई है फ्रैंक। फ्रैंक और जियोफ काफी अच्छे दोस्त हैं। तो जियोफ ने फ्रैंक को बताया कि उसकी बहन सोफी डेनी केसी से मिली है और इस तरीके से ये बात जेंसी तक पहुंची थी। डन। नाउ सोफी कहती है कि यार इस जियोफ के पेट में कोई बात ही नहीं पचती, ये बात तो जियोफ करी थी, इसने जेंसी को क्यों बता दी। अब जेंसी इस पूरी की पूरी चीज़ का ढिंडोरा पीट देगी, पीट देगी पूरे के पूरे इलाके में। अब अब क्या होता है, अब सोफी कहती है जेंसी से कि जेंसी ये बात है ना सीक्रेट है, प्लीज़ किसी को मत बताना। सोफी वो कहती है, सोफी कहती है जेंसी से कि ये बात सीक्रेट है, किसी को मत बताना। तो जेंसी आपकी कहती है अच्छा ठीक है, तुम मेरे विश्वास कर सकते हो, मैं किसी को ये बात नहीं बताऊंगी। तो फिर जेंसी उससे कहती है कि मुझे बताओ तो तुम्हारी पहली मीटिंग हुई कैसे, तुम कैसे उससे मिली, क्या तुमने किया। तो देखो वापस पूरा इंसिडेंट बता देती है किसको, जेंसी को सोफी, है ना। तो उसके बाद क्या होता है, तो बातों बातों में ना सोफी को पता लग जाता है कि एक्चुअली जेंसी को अभी ये नहीं पता कि नेक्स्ट सैटरडे मैंने जियोफ को बोला है कि मैं डैनी केसी से मिलोगे, मतलब उसको डेट वाली बात नहीं पता। थोड़ी सी वो सांस लेती है, फिर वो कहानी सुनाती है, कहती है जी जेंसी से कहती है कि एक्चुअली हम लोग है ना मिले थे उस रॉयस वाली शॉप में, तो मैंने उसके ऑटोग्राफ मांगा बट उसके पास भी पेन नहीं था, मेरे पास भी पेन नहीं था, है ना। तो जेंसी कहती है काश मैं भी वहाँ होती, है ना, काश मैं भी वहाँ होती। पर वो कह रही है सोफी कि यार मेरे घर पे तो कोई मान ही नहीं रहा इस बात को, मैं कैसे सबको कन्वे करूँ, कैसे सबको मैं मनाऊँ कि ये हकीकत में मिली थी। जेंसी क्या, फिर सोफी कहती है कि अरे मैंने ना ये बात और किसी को अभी तक नहीं बताई, क्योंकि अगर मैं ऐसा सबको बताती तो लोगों की लंबी लंबी लाइन लग जाती। तो तुमको पता ही है कि मेरे पापा का नेचर कैसा है, मम्मी का नेचर कैसा है, इनको ये सब चीज़ें पसंद नहीं है। तो वो कहती है सोफी जेंसी से कि यार तुम प्लीज़ किसी को मत बताना, ठीक है। तो सोफी कहती है कोई दिक्कत नहीं, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, you You can trust me, you can trust me, ऐसा कौन कहती है? जेंसी कहती है। सो नाउ अब आखिरकार वो दिन आ ही जाता है जब है ना जेंसी, जब है ना सोफी को डेनी केसी से मिलना था। तो बेसिकली क्या होता है कि सैटरडे का टाइम आ जाता है। अब है ना जो सोफी थी, सोफी बेसिकली एक शेल्टर्ड पाथ में जाती है जहाँ पे चारों तरफ लैंप्स लगे हुए थे, ठीक है, उसके आस उसके बगल में पानी बह रहा था और यहाँ पे है ना एक वुडन बेंच था। तो इस मीटिंग प्लेस को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया इस पैरा के अंदर। इस पैरा के अंदर कह सकते हो कि आपके मीटिंग प्लेस को एक्सप्लेन किया गया है। तुमको तो पता है कि डेनी केसी आने नहीं वाला, बस तब भी एक उम्मीद लेके चली गई है कि क्या पता डेनी केसी आ जाए। आपको पता है कि एडोलेसेंट के अंदर क्या होता है कि आप जो आपको लगता है कि जो मैं चीज़ सोच रही सोच रही सोच रही हूँ वो चीज़ हो जाएगी हकीकत में, राइट। तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद बेसिकली जो आपकी सोफी है वहाँ पे बैठ जाती है, वहाँ पे वेट करती है किसका, आपका डेनी केसी का। अब वो, वो सोचती है कि डेनी केसी आएगा उससे मिलने के लिए, आएगा आएगा, है ना। तो उसको लगता है कि जैसे कैनाल में से है ना डेनी केसी की शेडो बाहर आ रही है। तो उसके मन में ये होता है कि जो देखो अब वो है ना जो उसका शरीर है इसमें एक है जिसने इसको पूरी तरह जकड़ लिया है, तो इस इमेजिनेशन में ये सोच रही होती है कि डेनी केसी इसकी तरफ आ रहा है, आ रहा है, वो इमेजिन कर रही होती है उसकी कमिंग को, उसकी प्रेजेंस को। But at the same time एक उसके रियल वर्ल्ड होता है जो उसको बार एहसास दिलाता है कि भाई डेनी केसी नहीं आने वाला। तो स्टार्टिंग में देखो जो प्रोबेबिलिटी थी डेनी केसी आएगा वो इतनी हाई होती है इसके मन में, और नहीं आएगा प्रोबेबिलिटी ये होती है कम। और ओवर टाइम मतलब टाइम जैसे पास होता रहता है क्या, क्या होता है कि आपको जो उसकी प्रोबेबिलिटी ना आने की बढ़ जाती है और आने की प्रोबेबिलिटी हो जाती है कम। आगे बात करते हैं, वहां पे वो बैठ रही होती है, अपने आप से कह रही होती है डेनी केसी आएगा ना, डेनी केसी आएगा मेरे पास, मेरे से मिलने के लिए आएगा, ठीक है। उसके बाद वो फिर ये सोचते हैं कि अगर डेनी केसी नहीं आया तो है ना उसको धीरे धीरे ना जियोफ के शब्द याद आ रहे होते हैं। जियोफ कह रहा था ना कि डेनी केसी नहीं आएगा मिलने के लिए, उसको वो सब बातें याद आ रही होती है। वो कहती है कि अगर वो मिलने के लिए नहीं आए तो मैं क्या लोगों को बोलूंगी, मैं अगर उनको बोलूंगी कि डेनी केसी मिलने के लिए नहीं आए तो मेरी बात पर कोई विश्वास करेगा ही नहीं, वो पहले से मेरे ऊपर डाउट करते तब तो और, और भी डाउट करेंगे, है ना। अब वो धीरे धीरे उसको रियलाइज हो रहा था कि हाँ डेनी केसी नहीं आएगा। तो यहाँ से उसकी सैडनेस शुरू हो जाती है, वो बर्डन वो कैरी कर लेती है। वो बर्डन क्या था कि डेनी केसी नहीं आया उससे मिलने के लिए, वो बर्डन वो कैरी करके आगे चलती है अपने घर की तरफ। घर की तरफ चलती है, कहती है कि जब मैं जियोफ को बोलूँ कि डेनी केसी मिलने के लिए नहीं आया मेरे से, तो वो तो एक दिन पहले डिसअपॉइंट हो जाएगा, डोर बंद कर देगा और मैं जो उसके अटेंशन पाना चाहती शायद वो ना पा ना पा पाऊँ, है ना। तो कह सकते हो कि देखो ये जो इमेजिनेशन थी, ये जो फैंटेसी थी, जो उसने पूरी पूरी खिचड़ी पकाई डेनी केसी को लेके, कहीं ना कहीं इस फैंटेसी ने तो उसको एक दर्द दिया, एक दुख दिया, जो शायद अगर ये ऐसी फैंटेसी में नहीं जीती तो शायद उसको ये दुख दर्द नहीं मिलता।
राइट। अब वो जब जा रही होती है तो देखती है कि जो पापा है उसकी बाइ- उसके जो पापा उसकी बाइसाइकिल, उनके पापा की बाइसाइकिल पब के बाहर खड़ी है। तो कहती है thank God कि मुझे अब इनको तो ये नहीं बताना पड़ेगा कि मैं कि- नहीं मिल के आई डैनी केसी से। अब क्या होता है उसके बाद है ना, जब वो जा रही होती है तो वापस रॉय शॉप की तरफ जाती है। रॉय शॉप में वापस वो पूरी की पूरी पिक्चर उसके माइंड में चल रही होती है। वो पिक्चर क्या थी, वो पूरा उसको पिछला सिनेरियो जो उसने इमेजिनेशन किया था ना, वो सारा याद आ रहा होता है रॉय शॉप में जब वो खड़ी होकर वापस कपड़ों को देख रही होती है। क्या किया था उसने, क्या सोचा था, excuse me but are you Danny Casey. वो सोच रहे कि वापस मेरे बगल में डैनी केसी आके खड़ा है। वो सारी पिक्चर देखो रिवाइंड हो रही है उसके माइंड में। तो फिर वो कहता है उसको, उसके दिमाग में ये चल रहा है कि वो पर्सन कहता है कि हाँ मैं डैनी केसी हूँ। वो कहती है सोफी अपने आगे इमेजिनेशन में सारी बातें चल रही है। वो कहती है यार मैं हम मैं मेरे डैड और मेरे ब्रदर्स हमेशा तुम्हें देखते हैं, हर वीक तुम्हें देखते हैं फुटबॉल खेलते हुए। तो अब ये कहता है डैनी कैसी अच्छा that's great यार, that's very nice है ना कि तुम मुझे देखते हो फुटबॉल खेलते खे, खेलते खेलते हुए। तो ड- सोफी कहती है कि can I get a autograph, can I can I get an autograph. तो डैनी केसी कहते हैं श्योर। बट डैनी केसी कहता, अब देखो होता है क्या है कि सोफी की आँख डैनी केसी की आँखों के साथ मिल रही है, है ना। वो अपनी नोज को ऊपर कर रही है, अपने आर्म्स को ऊपर कर रही है, और उसको देख के बस एक अच्छी सी ए, कह सकते हो कि एक अ, प्यारी सी मुस्कान है उसके चेहरे पे। उसको वो साफ साफ गैप्स भी दिख रहे हैं जो कि डैनी केसी के दांत के बीच में, और दांत डैनी केसी भी थोड़ा थोड़ा शर्मा रहा है, ठीक है। डैनी केसी की आईज ग्रीन है एकदम, आप आपस में आँखों में आँखें डाल के एक दूसरे को देखे जा रहे हैं। वो जेंटल दिख रहा है, थोड़ा सा अफ्रेड भी लग रहा है, ठीक है। सो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद अ, ये डैनी कैसे कहता है एक्चुअली मेरे पास पेन नहीं है, I don't seem to have a pen at all. So वो सोफी कहती है पेन तो मेरे पास भी नहीं है। तो कहती है सोफी कि इसका मतलब कि मैं ऑटोग्राफ तुम्हारा नहीं ले पाऊँगी, और मेरे ब्रदर जो लिटिल डेरिक है वो बेचारे, उसके लिए सॉरी, मतलब मैं उसको ऑटोग्राफ नहीं दे सकती। उसके बाद उस आर्केड में बैठ के है ना लगातार उस वॉइस को सुन रही होती है जो उसकी इमेजिनेशन में गूंज रही है, लगातार उस चीज़ को याद कर रही होती है। और फिर उसको ये एहसास हो जाता है कि हाँ डैनी केसी मेरे से मिलने के लिए नहीं आया, है ना, डैनी केसी मेरे से मिलने के लिए नहीं आया। और मैंने लास्ट में डैनी केसी को तभी देखा था लास्ट सैटरडे जब वो मैच खेल रहा था, जब वो सारे के सारे बैठे हुए थे, कौन, उसके पापा और लिटिल डेरिक और सोफी और जियोफ, जब टू जीरो से उन्होंने हराया था उसकी टीम ने। अ, तो मैंने उसी दिन उस डैनी डैनी केसी को देखा था, मैं इससे कहीं नहीं मिली। अब उसको एहसास हो जाता है और उसके अ, अंदर एक ये दर्द आ जाता है कि ये दर्द क्या होता है कि डैनी केसी मेरे से नहीं मिला। अब तुम अगर इस पूरी स्टोरी को, पूरे ड्रामा को देखो ना, तो ड्रामा तुमको सिंपली ये कन्वे कर रहा है कि हमको है ना इमेजिनेशन करो, बट इतनी भी इमेजिनेशन मत करो कि तुम है ना अपने रियल वर्ल्ड को छोड़ के अपने प्रोक्रेस्टिनेशन की दुनिया में चले जाओ। तुम बस सोचते जा रहे हो, सोचते, इसका कोई मीनिंग ही नहीं निकलने वाला, जो चीज़ कभी ट्रू हो ही नहीं सकती, तुम क्यों उसके बारे में सोच रहे हो, है ना। जैसे यहाँ पे सोफी है, सोफी कभी कहती है एक्ट्रेस बन जाओगी, मतलब उसका माइंड एक जगह पे है ही नहीं, वो अलग ही उसकी जो माइंड है उसमें थिंकिंग जो लेवल है अलग ही चल रहा है, है ना।
थिंकिंग लेवल चलो ठीक है, इमेजिनेशन लेवल अलग चल रहे हैं, राइट। तो इस पूरे चैप्टर से हमको ये लेसन मिलता है, आ, मिलता है कि हमको हमेशा उन्हीं चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए जो हम अचीव कर सकते हैं। या कभी भी सोचो तो रियलिटी चेक जरूर लो जो भी तुम सोच रहे हो उसका, कि ये क्या चीज़ रियल में पॉसिबल है, क्योंकि जब जब तुम उसका रियलिटी चेक करोगे तो तुमको वो चीज़ नुकसान नहीं करेगी, है ना। अब देखो ये कुछ करेक्टर्स है आपके, करेक्टर स्केच है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। सोफी के डैड का देखो पूरा करेक्टर स्केच है, सोफी के ब्रदर का ये करेक्टर स्केच है, सोफी का ये रहा। इसको आप देख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी मैंने टेलीग्राम के ऊपर ये पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, आप वहां से भी इसको चेक कर सकते हो। टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे देखो मैंने एक बुक भी शेयर की है, जिस बुक से आप बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हो रीडिंग सेक्शन की, लिटरेचर की एंड राइटिंग सेक्शन की, राइट। एंड वहाँ पे आपको ये पीडीएफ भी मिली जाएगी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम चैनल को। अगर इस पर भी ना भी हो लिंक तो आप पुरानी वीडियोस में देख लेना, उसके अंदर, उसके अंदर लिंक है, ठीक है। अब आप एक एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन करते हैं, तो आप इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। अब देखो तुमको अप्रोच सिखाऊंगा कैसे आपको एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन को हैंडल करना है। तो देखो यार, पहले पढ़ लेते हैं। Wish he was an Englishman, someone said on the bus. Ireland will win the World Cup, little Derek told his mother when Sophie brought him home. Her father was going to the pub to celebrate. What's this you have been telling? Jenny said. Jancy said, next week about what? Your Geoff told our Frank you made delicacy. This wasn't an inquisition, just uh, delicacy being nosy. But Sophie was startled. Oh, that, Jancy frowned, sensing she was covering. Yes, that. Well, yes, I did. You will, you never did. Jancy exclaimed. Sophie glared at the ground. Damn, that Geoff. This was a Geoff thing, not a Jancy thing. It was meant to be something special, but just between them. Something secret. It wasn't uh, Jancy kind of thing at all. Now, सुनना मेरी बात। तो ये बेसिकली वही वाला पैराग्राफ है जिसमें है ना जेंसी uh, मिलती है सोफी से और जिनके बीच में आपस में बातें होती है। तो सुनो, this was a Geoff not a Jancy thing because. अब देखो चार ऑप्शन आपके सामने है, आपको है ना यहाँ पे एक ऑप्शन चूज करना पड़ेगा, करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है, राइट। तब ऑप्शंस को एलिमिनेट करते जाओ। ऐसा क्यों बोला होगा सोफी ने कि ये जियोफ की थिंग है, जेंसी की नहीं? चलो देखते हैं। क्या जेंसी ट्रस्टवर्दी थी इसलिए बोला ये बात? अगर जेंसी ट्रस्टवर्दी होती तो पक्का ये बात जेंसी को बताती ना सोफी, फिर तो ये बात बोलती नहीं कि ये जियोफ की चीज जेंसी की नहीं है, तो पक्का फर्स्ट ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। She lived in the world of reality, देखो ये तो वैसे ही पॉसिबल नहीं है, पूरे पूरे हमने चैप्टर में देखा ही क्या कि इमेजिनेशन की दुनिया में जी रही थी। सेकंड को भी रिजेक्ट मार दोगे। हम चलते हैं। Her personality was different from Geoff और Jancy was nosy about things. Now देखो we have two options, we have two options. तो हम बेसिकली क्या करेंगे, अब हम पता है यहाँ पे ऑप्शन को एलिमिनेट करेंगे। देखो चार ऑप्शन देखो आपके सामने नीचे है, जिस ऑप्शन में ए आ रहा होगा वो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये भी एलिमिनेट। जिस ऑप्शन में बी आ रहा होगा देखो वो भी एलिमिनेट हो जाएगा, देखो ये ऑप्शन भी एलिमिनेट, बच क्या गया, थर्ड बच गया सी एंड डी। तो सी एंड डी में लिखा है कि एक में पर्सनैलिटी डिफरेंट थी एंड जेंसी नोजी थी, तो ये दोनों दोनों ऑप्शन आपके करेक्ट है, तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। डन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है Ireland will win the world cup, these words spoken है। तो आपको देखो यहाँ पे मिल भी रहा था, ये बेसिकली लिटिल डेरेक ने ये बात बोली थी, यहाँ पे कहीं लिखा भी हुआ था, कहाँ गया यार, हाँ little Derek told his mother, है ना। तो ये बात किसने बोली थी, लिटिल डेरेक ने। Little Derek. What was something special just between them meant to be, क्या स्पेशल था बिटवीन देम, किसके बीच में? तो देखो जेंसी सोफी की मीटिंग डैनी केसी के साथ, जो कि उसको लग रहा था, एक्चुअली में मीटिंग हुई नहीं थी, जो उसकी इमेजिनेशन थी, ये समथिंग स्पेशल था, ठीक है। Sophie is obsessed obsessed about the prodigy Danny Casey, what about what does the obsession symbolize? Obsession मतलब तो पागलपन, उसको बोलते हैं ऑब्सेशन। तो बेसिकली सोफी को देखो हर जगह पे, अब सोफी ने ना डैनी केसी को लेकर काफी ज्यादा ऑब्सेस थी, पागलपन हो गया था तो डैनी केसी का, बिकॉज हर बार वो डैनी केसी की बात किया करती थी, हर किसी को बोल रही डैनी केसी से मिली हो। तो बेसिकली ये सिंबलाइज करता है आपको एक करेक्टर स्केच एडोलेसेंट एज की, दैट इज हीरो वर्शिप। कैसे क्या शो करता है, हीरो वर्शिप, प्रोकेस्टिनेशन को शो करता है ये, ये शो करता है तुम्हारा क्या, फैंटेसिंग लाइफ को, ठीक है। तो आप कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हो। डन। सो और देखा जाए तो देखो एक एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन मैं आपको कराती हूँ, और बाकी चैप्टर से जो क्वेश्चन बनता है ना वो बनता है देखो एडोलेसेंट प्रॉब्लम के ऊपर। कभी कभी हम इतने ज़्यादा इमेजिनेशन में चले जाते हैं कि हमने रियलिटी भूल जाते हैं, राइट। तो सोफी के इस चैप्टर के कंटेक्स्ट में उस चीज़ को लिखो, इसके ऊपर आपका क्वेश्चन ऐसा बन सकता है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके प्लीज़ बताया करो आपको वीडियो कैसी लग रही है। एंड विस्टस का वन शॉट आएगा ट्वेंटी को, उसके लिए रेडी रहना, ठीक है। सब कुछ करा दूंगा उसके अंदर मैं, डोंट वरी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक, बाय बाय, टेक केयर।